Hello, good evening, जय Shri Krishna। How are you? Fine fine, बने रहो, करते रहो, नया कुछ जरूर करना है। तो चलिए आज हम लोग डिस्कस करते हैं टेन मिनट्स, क्योंकि कुछ बच्चों को मोटिवेशन की, मैं तो कहूँगा कुछ को नहीं, ज़्यादातर स्टूडेंट्स को मोटिवेशन की भी ज़रूरत होती है। जितनी रिक्वायरमेंट स्टडी की होती है, मेरे हिसाब से शायद उतनी ही रिक्वायरमेंट मोटिवेशन की भी होती है। तो उस रिक्वायरमेंट को बिल्कुल कंप्लीट करते रहेंगे टाइम टू टाइम, और आपसे भी कोशिश या उम्मीद करेंगे कि आप भी इन सारे वीडियो को एक बार, क्योंकि हम ज़्यादा नहीं चाहते कि आपका टाइम वेस्ट हो, लेकिन जब वीडियो आया करे तो थोड़ा सा आप भी देख लिया करो कि नया आपको क्या करना है। हो सकता है कुछ बच्चों को ही सही, अगर मान लीजिए मेरे वीडियो बनाने से कुछ बच्चे अपना थोड़ा थोड़ा चेंज करेंगे तो डेफिनेटली उनकी हैबिट्स में चेंजेस आएंगे। हैबिट्स जब चेंज करेंगे तो डेफिनेटली उनको वो अप्लाई करेंगे अपनी लाइफ में और अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। ये मैं बीच बीच में आपके लिए टेन मिनट्स के वीडियो डालता रहूंगा। तो आज का हमारा टॉपिक है, आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे एक बहुत अच्छी आइडियल कंडीशन में आते हैं और कुछ बच्चे अपना अलग ही चलते रहते हैं दुनिया में। तो आपको भी लगता है कई बार कि अच्छा वो स्टूडेंट बड़ा इंटेलिजेंट है और कई चीज़ों में भी बहुत अच्छा करता है, चाहे फिर वो अपना हेल्थ का हो, चाहे फिर वो स्पोर्ट्स का हो, चाहे फिर वो स्टडी का हो। कहने का मतलब ये है कि कुछ बच्चे बहुत ही अच्छा करते हैं हर फील्ड में। अब यदि आप भी इस तरीके से करना चाहते हो तो मैं कुछ पॉइंट्स आपको बीच-बीच में बताता रहूंगा। अगर आप लोग इनका इम्प्लीमेंटेशन करते हैं तो कुछ दिनों बाद देखेंगे कि डेफिनेटली ये जो आपकी आदतों में आ जाएगा और रिपीटेडली अगर ये हैबिट्स में आएगा तो डेफिनेटली ये लाइफ में इम्प्लीमेंटेशन के लिए चला जाएगा। तो सबसे पहले बात करते हैं how to become an ideal student. चाहे फिर वो बात पढ़ाई की हो, स्टडी की हो, चाहे फिर वो बात स्पोर्ट्स की हो, किसी की भी हो। तो कुछ स्टूडेंट आपने देखे होंगे अलग ही तरीके से होते हैं, तो वो अलग यूनिक कैसे बनो या कैसे होते होंगे, क्या हैबिट्स को वो अपनाते होंगे। तो नंबर वन देखिए, जो बच्चे आइडियल होते हैं वो स्टूडेंट सबसे पहले तो अपने बड़ों की बात मानते हैं। सबसे पहला काम वो ये करते हैं।
सुनते ज़्यादा हैं, बोलते कम हैं। लोगों की बात को सुनते ज़्यादा है। कहने का मतलब ये है कि चाहे फिर वो घर वाले उनको समझा रहे हैं तो भी बात मानते हैं वो। रीज़न बताता हूं मैं आपको, एक एक चीज को छोटा छोटा एलाबोरेट करेंगे हम लोग यहाँ पे। मान लीजिए बड़े के बात मानने से क्या फर्क पड़ेगा मैं बताता हूं। अब मान लीजिए किसी ने आपको बताया कि ये रास्ता सही है, तो उसने वो रास्ता देखा होगा इसलिए वो रास्ता आपको बताया, समझ रहे हो ना। बाय the way अगर वो चीज आप उस रास्ते में जा रहे हो और मान लीजिए वो सही नहीं है, तो वो प्रैक्टिकल आपका हो जाएगा एक्सपेरिमेंट, और वो वास्तव में गलत निकला तो आपका जो जाने का टाइम है, आने जाने का जो टाइम है वो बचेगा, और उस टाइम को आप किसी भी चीज में और यूटिलाइज कर सकते हो। तो जो आइडियल स्टूडेंट होता है, सबसे पहले कंडीशन उसकी ये होती है कि वो बड़ों का एक तो कहना मानता है, चाहे फिर वो पेरेंट्स हों, चाहे फिर वो टीचर्स हों। तो अगर मान लीजिए पेरेंट्स का भी कहना मान रहा है तो उनको भी अपना पूरी लाइफ का एक्सपीरियंस होता है, तो वो भी सही के लिए कहते हैं। टीचर, मान लीजिए कोई टीचर बोल रहा है आपको एक, तो आपको उसकी बात माननी चाहिए, जिससे क्या होगा, ये एक आइडिया ये लग जाता है कि वो जो कह रहा है वो सही कह रहा है। तो पहला पॉइंट आपको आज से ध्यान रखना है, भले ही चाहे कुछ भी हो, इन दोनों की तो बात आपको जरूर माननी है। फ्रेंड्स की बात मानो या ना मानो, इससे नहीं चलेगा। फ्रेंड्स तो कई बार आपको घुमा भी देंगे, तो मैं उसका नहीं कहूँगा, दो लोगों की यहाँ पे कह रहा हूँ, वो आपको ध्यान रखना है। तीसरी बात, दूसरी वाली बात कि देखिए, जो स्टूडेंट आइडियल होते हैं, ऐसा नहीं है कि गलती उनसे नहीं होती है, गलती उनसे भी होती है, लेकिन वो गलती को रिपीट नहीं करते हैं, ध्यान रखना, अपनी गलती को एक्सेप्ट करते हैं। अगर आप लोग भी एक्सेप्ट करोगे अपनी गलती को और कोशिश करोगे कि वो गलती दोबारा से रिपीट ना हो, तो डेफिनेटली मैं कह सकता हूं कि आप भी आइडियल स्टूडेंट बन जाओगे। थर्ड वाली बात, थर्ड वाली बात ये है यहाँ पे कि मान लीजिए टाइम है, आप अगर हर किसी टाइम को डिवाइड करोगे, मान लीजिए आपने एक ईयर का टारगेट बनाया कि आपको वन ईयर में ये करना है, फिर उस ईयर के टारगेट को छोटे-छोटे टारगेट में कन्वर्ट करो। मतलब आपको अब ये देखो कि फोर मंथ्स में आपको क्या करना है, फिर उसी टारगेट को आप ये करके देखो कि आपको टू मंथ्स में क्या करना है। मतलब आपकी जो प्लानिंग हो, समझ रहे हो ना, आपकी प्लानिंग आगे के तीन महीने की, मिनिमम बता रहा हूं, आगे के तीन महीने की जरूर होनी चाहिए आपके पास कि आप आगे के तीन मंथ में ये करने वाले हो। इससे ज्यादा का तो पता नहीं है, क्योंकि फाइव इयर्स का लोग बना लेते हैं, वो तो एक अलग है, मैं उसमें नहीं जाऊंगा। बस केवल अगर आपको लग रहा है <clears throat> कि मान लीजिए आगे के तीन महीने की प्लानिंग आपको जरूर होनी चाहिए कि ये ये चैप्टर मान लीजिए आपको ख़त्म करने हैं, या वर्कआउट से आपको बॉडी वेट कम करना है, कुछ भी प्लानिंग हो सकती है, लेकिन आपको एटलीस्ट थ्री टारगेट अपने लिए तीन महीने के लिए रखने हैं और वो टास्क आप अपने लिए फिक्स करिए और उन कोशिश करिए कि उन टास्क को सॉल्व कर पाओ। मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व नहीं होते। किसी स्टूडेंट ने बोला कि भाई मेरा वेट जो है वो ज़्यादा है, मुझे घटाना है। उसने कोशिश की और वेट उतना नहीं निकल पाया जितना कि उसको घटाना था, तो इसमें कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, टेंशन नहीं लेनी चाहिए। आपने अपनी कोशिश की, मेहनत की, लेकिन कई बार नहीं हो पाया तो उसमें ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट मंथ में वो आप कर सकते हो, ठीक है। अगली वाली बात कि जैसे देखिए, जो स्टूडेंट आइडियल होते हैं वो स्टूडेंट कभी भी टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं। अभी जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए गर्मियों की छुट्टियां होंगी, समर वेकेशन ऑलमोस्ट स्टूडेंट के होने वाले हैं, और जो बच्चे ट्वेल्थ कर चुके हैं उन बच्चों का तो नहीं होगा, लेकिन हाँ नाइन्थ से स्टूडेंट टेंथ में आया है, टेंथ से इलेवेंथ में, इलेवेंथ से ट्वेल्थ में, तो उनके समर वेकेशन होंगे। अच्छा देखिए, हम लोग क्या करते थे पहले के लोग, मतलब पहले के लोग मतलब ज़्यादा दिन पुराने नहीं, कम ही पुराने लोग, तो वो बुक्स वगैरह पढ़ते रहते थे। अगर मान लीजिए कोई नाइन्थ का स्टूडेंट होता था तो वो कैसे भी थोड़ा मन लगा लगा के टेंथ के क्वेश्चंस कर लेता था, भले ही चाहे वो नाइन्थ में है, नाइन्थ की तो पूरी बुक के मैथ के क्वेश्चन लगा ही लेता था, इसके अलावा मान लीजिए टेंथ की बुक के भी क्वेश्चंस लगा लेता था। तो छुट्टी छुट्टियों को भी आप ऐसा नहीं कि छुट्टियां हैं तो बर्बाद कर दो, उन छुट्टियों का भी एक टारगेट बनाया जा सकता है। और उस छुट्टियों में ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं कि आप हर समय पढ़ाई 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 में ही लगे रहो, अपना एक क्या होता है इंटरेस्ट, इंटरेस्ट के काम भी कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल किसी बच्चे को म्यूजिक का इंटरेस्ट है, तो म्यूजिक में वो स्टूडेंट क्या कर सकता है, सॉन्ग सीख सकता है, वो स्टूडेंट म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीख सकता है, कुछ भी सीख सकता है, लेकिन उसको नया जरूर सीखना है। ये गर्मियों की छुट्टी ऐसे ही नहीं बिता देनी है, क्योंकि जो स्टूडेंट अपनी गर्मियों की छुट्टियों को ऐसे ही निकाल देते थे तो वहाँ पे उनको प्रॉब्लम होती थी। अच्छा, जो बच्चे अपनी गर्मियों को छुट्टियों में मान लीजिए कई बार मैंने अभी आपको बताया ना ट्यूशन लगा लेते थे हम लोग उस समय, तो मतलब जो नेक्स्ट ईयर की बुक्स होती थी उनको कवर कर लेते थे, कुछ कहानियाँ वगैरह स्टोरी वगैरह पढ़ते रहते थे, इस तरीके से वो छुट्टियाँ काट जा, काटी जा सकती थी। दूसरा, नानी मामा के यहाँ भी जा सकते थे, लेकिन ज़्यादा दिन तो वहाँ भी नहीं रहते हैं, आपको भी पता है आज की ये भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में किसी के पास भी उतना टाइम नहीं है। आप सोचोगे कि नहीं वहाँ रह कर के आना चाहिए, ज़रूर जाइए, लेकिन अपने साथ अपनी बुक्स ले जाइए। बुक्स को कभी भी मत छोड़िए, क्योंकि बुक्स आपकी एक पता ही है ट्रू फ्रेंड्स होती हैं। हर कोई आदमी आपका साथ छोड़ देगा लेकिन बुक्स नहीं छोड़ेगी।
नेक्स्ट बताता हूं कि जो बच्चा आइडियल होता है वो कभी भी हिम्मत नहीं हारता। उसके साथ एक चीज जरूर पक्का होती है। मैं मान लेता हूं कि कई बार कुछ बच्चों में कम आईक्यू लेवल होता है, लेकिन मैं ये भी पक्का मानूंगा कि भले ही चाहे आईक्यू लेवल कम है, लेकिन अगर किसी बच्चे में लगन है कि मुझे ये करना है, मैं उसको अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बता रहा हूँ। मुझे टीचिंग लाइन में 20 इयर्स कंप्लीट हो गए हैं, 21 ईयर मेरा चल रहा है। मैं अपने एक्सपीरियंस से और मेरे खुद के एक्सपीरियंस से ही बता रहा हूँ कि जो जो मैंने अंदर से सोच के सोचा है वो आज तक मुझे मिला है। जो मैंने अंदर से नहीं सोचा, बाहर से सोचा कि ठीक है वो कर लूंगा, वो अभी मुझे कभी नहीं मिला है। यही आपके साथ वैलिड होता है, ध्यान रखिएगा। अगर किसी बच्चे में लगन है तो वो किसी भी काम को कर जाएगा, और अगर लगन नहीं है तो फिर ऊपर ऊपर से कोई काम नहीं होता है। हर काम में ध्यान रखिएगा, डेप्थ देनी होती है, रिसर्च करना होता है। आज की डेट में बहुत सारा कंपटीशन है, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि कंपटीशन के हिसाब से आपके लिए चीज़ें भी उतनी अवेलेबल हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आज से 20 साल पहले जाओ, गूगल पे कुछ नहीं था। आप मान लीजिए किसी को क्वेश्चन नहीं आता है तो वो टीचर को पूछेगा, टीचर मान लीजिए बाहर गया हुआ है तो उसको समझ में नहीं आएगा, जब टीचर आ जाएगा तब पूछेगा। तो मतलब बहुत सारी ऐसी चीजें थी। लेकिन आज की डेट में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तुरंत आप सर्च कर देते हो। तो नेक्स्ट जो आइडियल स्टूडेंट की हैबिट होती है वो ध्यान रखना, अपनी नॉलेज को बढ़ाते रहना, अपनी नॉलेज को जरूर बढ़ाते रहो। डेली कुछ नया पढ़ो, नया सीखो, और अगर आपको चीजें नहीं आती हैं तो उसको बार-बार करने की कोशिश करो। ऐसा नहीं है कि वो नहीं होगा, एक बार नहीं आएगी चीज दोबारा करो, दोबारा नहीं आएगी दोबारा करो, डेफिनेटली वो चीज आपको समझ में आएगी। ठीक है, तो ये मैंने आपको कुछ प्रॉपर्टीज बताई हैं। अगर आप चाहते हो वास्तव में एक आइडियल स्टूडेंट की कंडीशन में आओ तो मैंने जितनी बार भी चीजें आपको बताई हैं उनको पढ़ो और सुनो। मतलब पढ़ना तो है नहीं है, अभी सुनना है। सुन करके जो जो चीजें मैंने आपको बताई हैं उनको अपनी लाइफ में, अपनी हैबिट्स में लेकर के आना है, इंप्लीमेंटेशन करना है। ठीक है, और अगर आप एक महीने करोगे, दो महीने करोगे, तीन महीने करोगे तो ये आपके डेली का शेड्यूल बन जाएगा, वैसे वैसे करना है। एक आदत और बताता हूं जो आपको फॉलो करनी है, जिसको कि मैं पहले नंबर पर रखता हूं, स्टडी से भी पहले नंबर पर रखता हूं, वो है हेल्थ। अगर आप लोग कोई भी स्टूडेंट है, चाहे छोटा है, सिक्स क्लास में, सेवन क्लास में, तो कहूंगा थर्ड क्लास में, अगर थर्ड क्लास में, फोर्थ क्लास में, किसी भी क्लास में उसको डेली रेगुलर बेसिस पे हेल्थ का ध्यान जरूर रखना चाहिए। और अगर कई बार तो ऐसा होता है कि स्टूडेंट चाहता भी नहीं है कि मैं स्पोर्ट्स में आऊं, और मान लीजिए उसने शुरू से ही अगर ध्यान दे दिया पेरेंट्स ने उस पर भी बच्चे पे, तो कई बार एक स्पोर्ट्स भी उसका कैरियर बन सकता है, समझ रहे हो ना। तो डेफिनेटली हेल्थ को पहली प्रायोरिटी पे ही लें, उसके बाद अपनी स्टडी है और बाकी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं अब एक बार इम्प्लीमेंटेशन करके देखो, फिर मिलेंगे आपसे और कुछ नया बताएंगे, ठीक है। तब तक के लिए <coughs> थैंक यू सो मच, और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे, कुछ नया जरूर बताएंगे। तब तक के लिए इन रूल्स को फॉलो करो और बताओ कि कुछ चेंजेस आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। डेली पढ़ना शुरू करो, बुक्स को बिल्कुल पढ़ना शुरू करो, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट में, ठीक है। Thank you so much.